स्टूडेंट्स, आज alcohols, phenols और ethers के चैप्टर से अल्कोहल से next ten important MCQs multiple choice questions हम और देखने वाले हैं। यहाँ पर सबसे पहला जो क्वेश्चन है स्टूडेंट्स, उसके अंदर हमें यहाँ पर अल्कोहल दिया हुआ है। अल्कोहल की रिएक्शन करते हैं कंसनट्रेटेड H two S O four के साथ में हीट करते हैं तो यहाँ पर हमें एल्कीन मिलेगा, लेकिन यहाँ पर जो पी मेजर प्रोडक्ट है वो चारों ऑप्शंस में से कौन सा होगा, कैसे आप फाइंड आउट करोगे इसको। ठीक है, ये चार ऑप्शन जो आपको दी हुई हैं, तो इसमें हमें कैसे पता चलेगा स्टूडेंट्स। सबसे पहले जो है हम यहाँ पर इसका मैकेनिज्म जो है वो बनाएंगे स्टूडेंट्स। हमें अल्कोहल रिएक्टेंट यहाँ पर जो दिया हुआ है इसमें एच पॉजिटिव ऐड करेंगे, क्योंकि H two S O four से एच पॉजिटिव मिलेगा हमें, और एच पॉजिटिव जैसे ही हम इसके अंदर ऐड करेंगे तो यहाँ पर ऑक्सीजन के पास तो लोन पेयर है, लोन पेयर से जाके एच पॉजिटिव अटैच होगा तो ये प्रोटोनेटेड अल्कोहल में चेंज हो गया। ठीक है, अब यहाँ पर ओ पॉजिटिव है, ये बॉन्ड को लेके यहाँ से निकल जाएगा, यानी नेगेटिव चार्ज को यहाँ से लेके निकला तो कार्बन पर आ गया पॉजिटिव चार्ज, और वाटर के रिमूवल के साथ में यहाँ पर कार्बन पर आया पॉजिटिव चार्ज स्टूडेंट्स। ठीक है, तो ये कार्बोकेटाइन हमारे पास में बना है, this is secondary carbocation, ये सेकेंडरी कार्बोकेटाइन है। अब इसमें होगा वन टू मिथाइल शिफ्ट, यानी जो मिथाइल ग्रुप है इस कार्बन पर जिस पे पॉजिटिव चार्ज है वहाँ पे शिफ्ट हो जाएगा, क्योंकि ये टर्शरी कार्बोकेटाइन बनाएगा। हमें तो पता ही है ये बात की रीअरेंजमेंट कब तक होता रहेगा, जब तक कि सबसे स्टेबल कार्बोकेटाइन जो है वहाँ पर नहीं बन जाता। तो यहाँ टर्शरी कार्बोकेटाइन सबसे स्टेबल कार्बोकेटाइन बन रहा है, यहाँ पर वन टू मिथाइल शिफ्ट से टर्शरी कार्बोकेटाइन बना। ठीक है, अब यहाँ पर क्या होगा कि ये H positive यहाँ से निकलेगा और इसका ये जो बॉन्ड है यहाँ पर आके डबल बॉन्ड बना देगा। तो ये हमारे पास में फाइनल एल्कीन जो है, this one, this alkene will be the final product. ये एल्कीन कौन सी है, कौन सा ऑप्शन है ये स्टूडेंट्स, ऑप्शन डी। ठीक है, तो क्लियर, ये हमारा फर्स्ट MCQ क्वेश्चन जो बहुत ही इंपॉर्टेंट। सेकेंड क्वेश्चन हमें ये गिवन है स्टूडेंट्स की प्राइमरी alcohols को एल्डिहाइड्स में कन्वर्ट करना है, तो हम इसमें से कौन सा रिएजेंट जो है वो यूज़ नहीं कर सकते। ठीक है, तो आप क्या बताओगे इसके अंदर chromium oxide in anhydrous medium ये हमें दिया हुआ है, पीसीसी दिया हुआ है, pyridine chlorochromate, K M N O four in acidic medium दिया हुआ है, और फोर्थ ऑप्शन में क्या दिया हुआ है, heating in the presence of copper at five seventy three kelvin. तो इसमें से जो है हम प्राइमरी अल्कोहल टू एल्डिहाइड जब हमें ऑक्सीडाइज करना है तो हम कौन सा रिएजेंट यूज़ नहीं कर सकते, वो है K M N O four in acidic medium. ठीक है, क्वेश्चन अगर हम यहाँ पर देखें स्टूडेंट तो हमें एक अल्कोहल गिवन है, उसके चार यहाँ पर प्रोडक्ट्स हैं, तो इसमें से बताना है कि इस अल्कोहल के dehydration पर कौन सी एल्कीन नहीं बनेगी। अगर हम इसको ध्यान से देखें यहाँ पर तो ओ एच निगेटिव अगर यहाँ से जाता है और एच पॉजिटिव कार्बन से जाता है, एडजेसेंट से ही हमें यहाँ पर एच पॉजिटिव रिमूव करना है। एच पॉजिटिव यहाँ से जाएगा और एच निगेटिव यहाँ से जाएगा तो डबल बॉन्ड इस पोजीशन पर आएगा, तो ये हमारे पास में कंपाउंड डी ऑप्शन बन रहा है।
ओ एच नेगेटिव यहाँ से गया, एच पॉजिटिव यहाँ से गया, तो डबल बॉन्ड इधर आएगा, ठीक है। तो ये हमारा ऑप्शन बी हो गया। और अगर यहाँ से एच पॉजिटिव जाता है तो ये डबल बॉन्ड यहाँ पर आएगा, ठीक है, तो ये ऑप्शन डी हो गया। अब यहाँ पर हमें तीनों ऑप्शंस जो हैं वो एल्कीन के मिल रहे हैं, लेकिन ए ऑप्शन नहीं मिल रहा है, ठीक है। सब्जेक्टिव अगर इस तरह का क्वेश्चन आपको आता है स्टूडेंट्स, तो आप इसको कैसे एक्सप्लेन करोगे कि हमारा जो यहाँ पे कार्बोकेटाइन बना है इस dehydration of एल्कीन से, ठीक है, ये तीनों एल्कीन्स जो हैं ये कार्बोकेटाइन बनाने के बाद में जब वाटर ऐड करेंगे तो यहाँ पर सेम अल्कोहल मिल रहा है, तो इसका मतलब हमने तीनों एल्कीन्स की जो चॉइस ली है वो सही ली है, ठीक है। नेक्स्ट जो हमें यहाँ पर क्वेश्चन देखना है स्टूडेंट्स वो है कि अगर आ, हम देखें कि हमारे को जो चार ऑप्शंस यहाँ पर दी हुई हैं, मिथाइल अल्कोहल, ग्लाइकॉल और नाइट्रोफिनोल, इथाइल अल्कोहल, इसमें से कौन सा कंपाउंड ऐसा है जो एंटी फ्रीज की तरह हम यूज़ करते हैं ऑटोमोबाइल रेडिएटर्स में? तो हमें पता है ग्लाइकॉल है, लेकिन क्यों है? Because it is soluble in water and has a higher boiling point, 471 kelvin, even higher than water, ठीक है। तो इतना ज़्यादा जब हायर होगा इसका बॉइलिंग पॉइंट 471 केल्विन हायर है वाटर से, तो इसी वजह से यहाँ पर इसको एंटी फ्रीज की तरह यूज़ करते हैं ऑटोमोबाइल रेडिएटर्स में। नेक्स्ट हमें क्वेश्चन है स्टूडेंट्स यहाँ पर, उस क्वेश्चन के अंदर जो है हमें यहाँ पर पूछा है कि रेड कलर्ड कंपाउंड जो है वो यहाँ पर बना है during Victor Meyer's test for ethanol, ठीक है। और ये चार ऑप्शंस हमें गिवन हैं। इथेनॉल का विक्टर मेयर टेस्ट किया तो रेड कलर कंपाउंड हमें क्यों मिला, क्या रिएक्शन हुई वहाँ पर, तो इसके लिए आप यहाँ पर क्या देखोगे स्टूडेंट्स कि यहाँ पर जो है जब हम इथेनॉल की रिएक्शन करेंगे स्टूडेंट्स, तो इथेनॉल की रिएक्शन के बाद यहाँ पे फॉस्फोरस आयोडीन हमें पता है रिएक्ट करना है, हम इथेनॉल को फॉस्फोरस प्लस आयोडीन के साथ रिएक्ट करेंगे तो यहाँ पर इथाइल आयोडाइड में कन्वर्ट हो जाएगा, ए जी एन ओ टू के साथ रिएक्शन करोगे तो I N O two में कन्वर्ट हो जाएगा, ठीक है, C H three C H two N O two में कन्वर्ट हो गया। और जब हम इसकी रिएक्शन करेंगे नाइट्रस एसिड के साथ, एच एन ओ टू के साथ में, तो यहाँ पर ये हमें मिल रहा है कंपाउंड, इसमें हमें डबल बॉन्ड एन ओ एच आ जाएगा और जब हम एन ओ एच के साथ इसकी रिएक्शन करेंगे तो एच पॉजिटिव किससे रिप्लेस हो जाएगा, एन ए पॉजिटिव से, और इसकी वजह से यहाँ पर ये रेड कलर जो कंपाउंड बना है ये ये कंपाउंड बना है। तो आप यहाँ पर ऑप्शन कौन सी डालोगे, B option, this is B option, ठीक है। नेक्स्ट जो हमें यहाँ क्वेश्चन दिया हुआ है स्टूडेंट्स, उस क्वेश्चन के अंदर हमें यहाँ पर पूछा है कि हेलोफॉर्म जो रिएक्शन है वो रिएक्शन किसके साथ नहीं होगी? चार ऑप्शंस में किसके साथ नहीं होगी हैलोफॉर्म की reaction? Acetone, two chloropropane, ethanol, methanol. बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत सिंपल, टू द पॉइंट है, लेकिन फिर भी इसके अंदर उसने बहुत कुछ इसमें पूछ लिया है स्टूडेंट्स। यहाँ पर आप ये बताओगे कि हैलोफॉर्म रिएक्शन अगर आपने कभी भी कंपाउंड में देखनी है तो आपने दो ग्रुप यहाँ पर चेक करने हैं, ठीक है। अगर अल्कोहल है तो उसमें आप देखो C H three C H O H group present है या नहीं है, और इतना ग्रुप तो मिनिमम होना ही चाहिए, C H three C H O H इतना ग्रुप तो होना ही चाहिए यहाँ पर, ठीक है। अब यहाँ पर दूसरा अगर कार्बोनिल कंपाउंड के लिए चेक करो तो C H three C double bond O और एक सी के साथ वैलेंसी में कुछ भी हो सकता है। तो ये जो है आपको यहाँ पर ध्यान रखना है कि आपने जो है मिनिमम यहाँ पर ये C H three C H O H का मतलब है कि यहाँ पर कार्बन के साथ एक हाइड्रोजन है, एक ओ एच है, एक सी एच थ्री और एक वैलेंसी यहाँ पर कुछ भी हो सकती है, ठीक है। तो अगर इतना ग्रुप मिनिमम प्रेजेंट है किसी कंपाउंड में तो हेलोफॉर्म की रिएक्शन वो देगा। अब यहाँ पर चारों ऑप्शंस में हमारे पास मिथेनॉल ही एक ऐसा कंपाउंड है जिसके पास ये ग्रुप नहीं प्रेजेंट है, और दूसरा आप बोलोगे कि ये टू क्लोरोप्रोपेन भी तो है, यहाँ पर भी तो नहीं है कोई ऑक्सीजन। तो क्या होता है कि बेसिक कंडीशंस के अंदर टू क्लोरोप्रोपेन जो है वो टू प्रोपानोल में कन्वर्ट हो जाता है स्टूडेंट्स, ठीक है। और यही टू प्रोपानोल जो है फिर हमें हेलोफॉर्म की रिएक्शन देगा। तो हमें यहाँ पर ऑप्शन मिथेनॉल की जो है वो किसी भी कंडीशन में यहाँ पर हेलोफॉर्म की रिएक्शन नहीं देगी। तो क्वेश्चन यही था कि जो कोई भी कंडीशन के अंदर हमें हेलोफॉर्म की रिएक्शन नहीं देगा वो कौन सा कंपाउंड है, दिस इज मिथानॉल। क्वेश्चन में हमें यहाँ पर क्या दिया हुआ है स्टूडेंट्स कि ऑर्गेनिक कंपाउंड ए है जो कि रिएक्ट कर रहा है C H three M G I के साथ में एडिशन प्रोडक्ट बना रहा है जो कि हाइड्रोलाइसिस पे हमें कंपाउंड बी दे रहा है और वो फाइनली हमें ब्लू कलर्ड सॉल्ट दे रहा है इन विक्टर मेयर टेस्ट। तो कंपाउंड ए और बी ये जो हमें चार ऑप्शंस दी हुई हैं वो बताना है कि ए और बी कंपाउंड क्या होंगे। अब यहाँ पर कोई भी हमें रिएक्टेंट गिवन नहीं है जो कि ग्रिग्नार्ड्स रिएजेंट के साथ में रिएक्ट करेगा, तो आप कैसे पता लगाओगे। यहाँ पर आप यहाँ पर देखो जो हमें यहाँ पर ऑप्शंस दी हुई हैं एसिटल्डिहाइड की, उसको रिएक्ट करके देखो C H three M G I के साथ पे, ठीक है। तो जब हम यहाँ पर एसिटल्डिहाइड लेते हैं स्टूडेंट्स और इसकी रिएक्शन करते हैं C H three M G I के साथ में, तो यहाँ पर ये सेकेंडरी अल्कोहल बनेगा, ठीक है। और सेकेंडरी अल्कोहल जो है विक्टर मेयर पॉजिटिव टेस्ट देगा ब्लू कलरेशन के साथ में। तो इसका मतलब कि हमारा जो ऑप्शन है यहाँ पर जिसमें एसिटल्डिहाइड और सेकेंडरी अल्कोहल का ऑप्शन, ये ऑप्शन हमारा यहाँ पर करेक्ट ऑप्शन है स्टूडेंट्स, ठीक है। तो इसका मतलब कि हमारा जो ऑप्शन हुआ यहाँ पर कौन सा ऑप्शन हो गया, C. Option C is the correct option here students.
नेक्स्ट जो हमें यहाँ पर क्वेश्चन देखना है स्टूडेंट्स वो है which will react faster with concentrated HCl and zinc chloride. इनमें से सबसे ज़्यादा जल्दी जो है वो कौन सा रिएक्ट करेगा? Two methyl propanol, one butanol, two butanol, two methyl propane two ol. तो इस इसको आप कैसे देखोगे? हमें ये पता है कि जो हमारे पास एच सी एल और जिंक क्लोराइड है, ये मिक्सचर हमारा किसके साथ, कौन से अल्कोहल के साथ में सबसे जल्दी रिएक्ट करता है स्टूडेंट्स? टर्शरी अल्कोहल के साथ में, ठीक है, क्योंकि ये ल्यूकास रिएजेंट है। Lucas reagent concentrated HCl and hydrous zinc chloride का मिक्सचर को कहते हैं और ये रिएक्ट करते हैं फास्टेस्ट विद टर्शरी alcohols. तो यहाँ पर जो है हम ये बोलेंगे कि टू मिथाइल टू प्रोपानोल जो है ऑप्शन यहाँ पर D is the correct option students. Next जो हमें यहाँ पर क्वेश्चन दिया हुआ है स्टूडेंट्स, उसके अंदर हमें अल्कोहल गिवन है कि टर्शरी सेकेंडरी या टर्शरी सेकेंडरी में कौन सा अल्कोहल एस एन वन या एस एन टू के साथ रिएक्ट करता है ल्यूकास रिएजेंट के साथ जब हम रिएक्शन करते हैं तो। तो इसको आप क्या बताओगे इसके अंदर? अब अभी मैं बता के ही चुकी हूँ आपको कि टर्शरी alcohols जो है वो फास्टेस्ट रिएक्ट करते हैं लुकास रिएजेंट का के साथ में by S N one mechanism. S N one mechanism से क्यों? क्योंकि एस एन वन मैकेनिज्म तो कार्बोकेटाइन इंटरमीडिएट के थ्रू बनता है और यहाँ पर इसी के थ्रू ये टर्बिडिटी यहाँ पर देते हैं। तो यहाँ पर हमारी तीनों ऑप्शंस में tertiary alcohol by S N one, तो ये जो है हमारा यहाँ पर करेक्ट ऑप्शन है स्टूडेंट्स, ठीक है, option C will be the correct option. Next जो हमें यहाँ पर क्वेश्चन देखना है स्टूडेंट्स वो है कि कौन सा कंपाउंड जो है वो हमारा यहाँ पर नहीं रिएक्ट करेगा ल्यूकास रिएजेंट के साथ में at room temperature. Room temperature पर, हीटिंग पर नहीं, रूम टेम्परेचर पर कौन सा कंपाउंड जो है वो ल्यूकास रिएजेंट के साथ रिएक्ट नहीं करेगा। तो ये चार कंपाउंड हमें यहाँ पर दिए हुए हैं। अब आपको इसमें याद रखनी है जो बात वो ये है स्टूडेंट्स की बेंजाइल और एलाइल alcohols जो होते हैं वो बहुत ही जल्दी रिएक्ट करते हैं, जैसे कि टर्शरी alcohols रिएक्ट करते हैं। रिएक्ट कौन नहीं करते? प्राइमरी alcohols रूम टेम्परेचर पर यहाँ ल्यूकास रिएजेंट के साथ में कोई रिएक्टिविटी शो नहीं करते हैं, ठीक है। तो हमारा यहाँ पर जो ऑप्शन हुआ है वो हुआ option this primary alcohol, option C. तो इस तरीके से जो है हमने यहाँ पर देखा स्टूडेंट्स की जब हम आ, किसी भी आपको टेस्ट के लिए लुकास रिएजेंट के लिए या विक्टर मेयर टेस्ट के लिए आपको क्वेश्चंस यहाँ पे पूछे जा सकते हैं। तो ये मैंने यहाँ पर जो बहुत ज़्यादा आने वाले क्वेश्चंस हैं उन्हीं को डिस्कस किया है। होप आपको वीडियो पसंद आएगा। ये अपने और भी फ्रेंड्स के साथ में वीडियो को ज़रूर शेयर करें स्टूडेंट्स। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ। Till then good bye.